इस बार महाशिवरात्री 14 फरवरी कुछ लोग 13 को भी मना रहे हैं इसलिए मंदिरों को सजाने सवारने का काम अभी से शुरू हो चुका है महाशिवरात्री के दिन गंगा सहित अन्यनदियों में इसनान वैदान किया जाता है कई शिवालियों वे घरों में भाक्त चारो पहर की शिवजी की पूजा तथा रुद्रा विशेक वे महामरतुन जन्जाप का पाठ करते हैं ये बात तो हम सभी जानते हैं कि शिवजी सभी कल्यान करते हैं महाशिवरात्री का दिन घर में शिवलें की इस थापना के लिए सबसे उप्योक्त माना जाता है लेकिन इस बार की महाशिवरात्री विशेश है क्योंकि इस दिन एक बहुत बड़ा महासंयोग बन रहा है हिंदु धर में शिवरात्री का पर्व विशेश महत्व रखता है ऐसी मानिता हैं कि इस दिन भगवान शिव की पूजा अर्चना करने से वो जल्द ही प्रसंद होते हैं और अपने भगतों की हर मनुकामना पूरी करते हैं आपको बता दें कि साल 2018 में महाशिवरात्री दो मार मनाई जाएगी इन दोनों शिवरात्रीयों का नाम अलगलग होता है पहली शिवरात्री श्रावण मास और दूसरी फागुन मास को मनाई जाती है माशिवरात्री के दिन सुबह भगवान शिव को प्रसंद करने के लिए सबसे पहले उनका ध्यान कर इसनान करें किसी शिव मंदिर या शिवाले में जाकर ओम नमस शिवाय का जापकर शिव की पूजा करें वैदिक विदी विधान से रुधराविशेक करें और शिवलिंग पर फूल अर्वा, चावल, गाय का कच्चा, दूद, मधू, चंदन, बेल पत्ता, गन्ने का रस, धान का पत्ता, धतूरे का पत्ता, फल और फूल अर्पित करें ततपश्यात, शिवजी पर शुद्ध जल और गंगा जल चड़ा कर उनकी आरती करें महा शिवरात्री के दिन भगवान शिव को जल चड़ाने से पुन प्राप्त होता है वैसे तो यह सभी के लिए बेहद खास है लेकिन इस शिवरात्री को एक विशेश शईयोग बन रहा है जिसका असर तीन राशियों के लोगों पर सबसे अधिक पढ़ने वाला है आईए जानते हैं कौन सी हैं वो तीन राशियां व्रशव व्रशव राशिवालों के लिए जोतिश के मुताविक महा शिवरात्री के बाद का समय काफी अच्छा रहेगा व्रशव राशी के जातकों को नौकरी में प्रमोशन और धनलाब होगा सिंग राशी के जातकों के लिए यह महा शिवरात्री विशेश रूप से लावदायक है शिवरात्री के बाद सिंग राशी के जातकों की तरक्की होगी सिंग राशी के लोग जो भी योजना बनाएंगे उसमें लाव होगा फसा हुआ धन वापस मिलेगा आय और नौकरी में पदो नती मिलेगी व्यपार में अचानक लाव मिलेगा और आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी सभी अधूरे आर्थिक कार्य पूर होंगे और परिवार में शान्ती वे आनंद का माहौल रहेगा वरश्यक राशी वरश्यक राशी के जातकों को महाशिवरात्री के बाद हर कारिसा फलता मिलेगी और नौकरी में प्रमोशन से धनलाब होगा फरवरी महीने में इस राशी के जातक मानसिक रूप से प्रसन और इस फूर्ती का अनुभव करेंगे व्यवसाई से अचानक लाब होगा और आक्समिक धनलाब का यूग बन रहा है इस राशी वालों की किस्मत चमक जाएगी एक्स्ट नाइन स्प्रेच्वल की रिपोर्ट